एक बास सभी लोग मुझे कॉमेंट में बता देंगे कि हनजी मैं मग विजिबल हो और अडिबल हो चलिए ग्रें सो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं let's get started और हम स्टार्ट करने जा रहे हैं आज का सेशन वुक्याबलेरी के साथ एक बास सभी को request करूंगी session को like कर देंगे और share कर देंगे जिससे की maximum students तक ये session पहुँच जाए तो start करते हैं आज का session वुक्याबलेरी के साथ और सबसे पहला word है the very first word is dissenting दो को दो words होते हैं एक होता है consent एक होता है dissent consent का मतलब होता है कि आपने जो बोला सामने वाले ने आपकी बात मान ले dissent का meaning होता है आपने जो बोला सामने वाले ने आपकी बात नहीं मानी उसका opinion एकदम अलग था तो dissenting word का meaning क्या हो गया कि सामने वाले का जो opinion था वो एकदम अलग था आपने कोई suggestion दिया, आपने कोई decision लिया, आपका कोई विश्वास है, सामने वाला उससे disagree कर गया That means उसका view कैसा था, उसका view descending था अब ये V1 प्लस ING लग रहा है, तो ये किस की तरह से use होगा, ये adjective की तरह use होगा Differing है, contradictory है, इसका meaning क्या है, अलग है Angerims क्या हो गए भई, सामने वाला मान गया, agree कर गया, सामने वाले ने accept कर लिया तो हाला कि team ने जारतर issues पर agree कर लिया, लेकिन कुछ क्या थे, dissenting opinions थे, contradictory opinions थे, उस meeting के दौर अगला word है, unanimity, अब इसमें अगर आप देखोगे, तो एक root word है, anim Enim root word का meaning होता है, mind, तो unanimity एक तरीके से क्या हो जाता है, unity in mind Unity in mind का मतलब क्या है, कि सब लोगों की सोच एक ही जैसी है, सब लोग एक ही बात पर agree कर रहे है That means what, unanimity, तो वो last में ity लग रहा है, तो ये शब्द आपका क्या हो गया, noun हो गया, इसका एक adjective form भी होता है और जो होता है, unanimous, unanimous इसी word का क्या होता है, last में OUS लगता है, तो आपका adjective form हो जाता है तो unanimity means, सर्व सम्मति, सब की सहमति है, accord है, concurrence है, मिस सब लोग एक ही बात को कह रहे है antonyms क्या हो गए, discord है, लोग एकी बात को नहीं मान रहे, dissension है, लोगों की opinions अलग अलग है तो बच्चों के बीच में unanimity थी, सारे के सारे बच्चे एक ही बात को मान रहे थे, कि उस charity event को support करना चाहिए अगले word पर आते है, the next word is interlude, inter, inter का meaning क्या होता है, बीच में, या दो लोगों के आपस में, तो inter means what? inter means between, lude, l-u-d, इस lude word का meaning क्या होता है, वैसे तो एक word होता है, l-u-d या l-u-d-e, इस दोनों words को हम speech से related करते हैं, मैं तो कुछ ना कुछ बोलना, या कुछ ना कुछ बातचीत, या किसी तरह का, हाँ, उसको बोलते है, lude या lude, for example, एक word होता है, prelude, तो prelude का मतलब क्या होता है, वो चीज़ जो किसी भी आगे event से पहले हो, prelude, तो interlude means, दो events के बीच में हो, तो अगर prelude का meaning है, किसी event से पहले, तो interlude क्या हो गया, interlude हो गया, दो events के बीच में, means intermission, या interval, part of speech, ये शब्द भी आपका noun, antinyms क्या हो गया, लगातार हो रहा है, persistently, persistence means लगातार हो रहा है, कोई gap ही नहीं है बीच में, तो ये जो तूफान आया, वो एक छोटा सा interlude था, मतलब एक sunny day था, सुभे भी sun था, शाम को भी sun था, सुभे भी धूपती, दुपैर में भी धूपती, उसके बीच में एक rainstorm आगया, वो क्या था, interlude का, अगला word है, unequivocally, सबसे पहले तो इस word पर double star मार करो, बहुत बार ये word exam में आया है, देखो, equivocal का मतलब क्या होता है, पहले इसको समझते है, equivocal का मतलब होता है, कि आप दो बातें कह रहे हो, आप clear ही नहीं हो, आप कुछ बात को support कर रहे हो आप कह रहे हो, यार मुझे वहाँ जाना भी चाहिए था और आप कह रहे हो, मुझे वहाँ नहीं भी जाना चाहिए था तो आप clear नहीं हो, इसका मतलब आप क्या हो, equivocal हो अब आपने इसके आगे un लगा दिया तो unequivocal का मतलब क्या हो गया, इसका मतलब आप clear हो ये दोनों words कौन से होते हैं, adjectives होते हैं adjective के आगे ly लगता है, तो वो क्या बन जाता है, वो आपका adverb बन जाता है तो unequivocally का मतलब क्या होते हैं, बहौती clearly, बहौती spushed रूप से that is what, clearly, और क्या कह सकते हैं इसको, एक और word है जो बहुत बार use होता है and that is unambiguously, इसके उपर भी double star mark कर लो, unambiguously का मतलब क्या होते हैं, बहुत clearly, decidedly, undeniably मिस कोई doubt ही नहीं है, antonyms क्या होगा है, skeptically, skeptically मिस बहुत बढ़ा doubt है भई, इसके उपर भी double star mark करो indecisively, आप deciding नहीं कर पा रहे हो, तो उसने बहुत ही clearly, उस proposal को reject कर दिया समझा रहे हैं, अगले word पर आते हैं, condemn, आपने किसी को condemn किया इसका मतलब क्या है, उसकी भर-भर के बुराई करी action की बात कर रहे है, part of speech, verb हो गया तो आपने क्या किया, उस इंसान की खुब बुराई करी आपने censure किया, denounce किया, criticize किया, means बहुत बुराई करी antonyms क्या हो गए, आपने comment किया, comment पे और extol पे दोनों बे स्टार माग करू extol किया, means तारीफ करी, praise किया, appreciate किया, eulogize किया, means भर-भर के तारीफ करी तो health inspector ने उस restaurant की बुराई करी, क्योंकि उस restaurant में बिल्कु भी साफसफाई नहीं थी unsanitary conditions थी, बहुत ही खराब conditions अगला word है compounded, compounded हो कैसे याद कर सकते हो, compound interest पढ़ाए compound interest, interest क्यों पर, interest is compound interest तो आपको 100 रुपे मिल रहे थे पैसे में, बट आपको 102 रुपे मिले मतलब क्या होता है किसी चीज़ को बढ़ा देना, और specially किसको बढ़ा देना दर्दों को बढ़ा देना, दर्द दिलों के कम हो जाते, ऐसा सोचा हुआ था लेकिन हुआ क्या, दर्द दिलों के compound हो गए, बढ़ गए exacurbate, aggravate, versand, means बिगड गई बात antonyms क्या हो गए, la हो गए, alleviate हो गए, means सुकून मिल गया mollified, सुकून मिल गया, placated, सुकून मिल गया तो अगर आप अपने assignments को procrastinate करोगे, procrastinate means delay करोगे, delay करोगे, तो आपका जो stress level है, यह क्या हो जाएगा, compound हो जाएगा, और ज्यादा बढ़ जाएगा action की बात कर रहे है, verb हो गया दर्द दिलों के कम हो जाते, हम और तुम अगर नि मैं और तुम अगर हम हो जाते, यह है, आपके भी lyrics में खुटाला है चलो, अगले word पर आते है, the next word is potent, potent का मीनिंग क्या होता है, जिस बहुत पावरफुल हो, उसको बहुते है potent, for example एक और word होता है, and that is omnipotent, omni का मीनिंग क्या होता है, all, तो omnipotent is what, all powerful, जिसके पास सारी ताकत है that is what, omnipotent, for example, शिवजी या फिर गॉड या कोई भी भगवान, is omnipotent, all powerful, तो potent क्या हो गया, बहुत powerful है, forceful है, effective है, influential है, mighty है, antonyms hamstrung है, बन्दा हुआ है, inefficacious है, power नहीं है, किसी noun के बारे में बात कर रहे है, adjective, तो उसकी जो बात थी, वो इतनी powerful थी, कि उसकी बात ने हर किसी को convince कर लिया, उस room में, अगला word है, befallen, befallen का meaning कि कोई चीज किसी के साथ हो रही है, तो इसका मतलब क्या है, befall हो रही है, उसकी उपर गिर रही है, मतलब उसके साथ में सामना करेंगे, action की बात कर रहे है, part of speech is verb, समझ आ रहे हैं सभी को, अगले शब्द पर आते हैं, next word is ominous, सबसे पहले तो last में OUS लग रहा है, adjective, ominous word बना है इस शब्द से, omen, जबसे कहते हैं न, अगर काली बिल्ली रास्ता काड़ जाए, तो एक bad omen होता है, तो omen means signal, कि आगे क्या होने वाला है, तो ये noun form है, और इसका adjective form है ominous, ominous means कुछ खराब होने वाला है, कुछ अशुब होने वाला है, inauspicious, unpropitious means unfavorable कुछ होने वाला है, अचनिम्स क्या होगे, felicitous means बहुत अच्छा होने वाला है, promising बहुत अच्छा होने वाला है, इस felicitous word पर double star mark कर लेना, अचानक से जो temperature कम हुआ है, जो ठंड होई है, वो एक signal है, खराब signal है, कि एक तूफान आने वाला है, चाल, अगला word, grievous, फिर से last में OUS लग रहा है, part of speech is adjective, grievous किस word से बना है, ये बना है grief शब्द से, grief शब्द का मीनिंग क्या होता है, दर्द, दुख, वो grief में है, मतलब वो दुख में है, वो pain में है, तो इसी word का adjective form क्या होगे, grievous, तो grievous क्या होगे, वो चीज़ जो दर्द दे, break up क्या देता है, दर्द देता है, तो grievous means grave, dire, means कोई चीज़ बहुत serious, वो बहुत दर्द देती, antinims, gratifying, joyous, वो चीज़ सुकून दे, खुशी दे, patch up हो जाए break up के बाद, तो वो क्या देता है, खुशी देता है, तो ये बहुती दर्द भरी error थी, नदो बहुती serious error थी, जिसकी वज़ा से data breach हो, जिसकी वज़ा से data rules तोड़े गए, जिसकी वज़ा से data leak हो गए, समझा रहे हैं? आप लोग break up patch up हमेशा एक relationship, एक उस तरह के relationship में ही क्यों चले जाते हैं? जाल, अगले word पर आते हैं, the next word is partisan, partisan क्या होता है? पक्षपाथ, इसका मतलब क्या होता है? कोई इंसान अगर partisan है, तो एक की तरफ है, दूसरे की तरफ नहीं, generally आप अपने parents पर ये इंजाम लगाते हो, मेरा भाई, मेरे पाप पर बहुत इंजाम लगाता है, या आप तो न सिर्फ अपनी बेटी से ही सबसे ज़्यादा प्यार करते हो, तो partisan का मीनिंग क्या होता है? एक की तरफ बहुत ज़्यादा सपोर्ट दिखाना, एक चीज की तरफ बहुत ज़्यादा biased होना, prejudiced होना, भेद्भाफ करना, तो that is what? Partisan. Antonyms क्या हो गए? Impartial होना, fair होना, फिर हो कहते हैं, नहीं बेटा, ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं तो impartial हूँ, मैं तो fair हूँ. तो partisan means, पक्ष पात करते हो. तो part of speech क्या हो गया? यह जो शब्द है, इसको आप adjective की तरह यूज करते हैं, क्योंकि नाउं के बारे में बात करते हैं. तो sarha try to stay, sarha neutral रहती थी लड़ाई में, लेकिन उसके जो partisan beliefs थे, वो एक ही तरफा थी, वो beliefs, उसके जो विश्वास थे, वो एकदम evident थे, evident means clear थे. Evident भी बहुत important word है, बहुत बारे exams में आच चुक है. Evident means एकदम clear थे. Cessation means किसी चीज़ को रोक दे ने. तो किसी चीज़ को रोक दिया गया, उस fact को क्या होते है? Cessation, डुक गई वो चीज़. Conclusion, cease, unthooping. Antonyms, commencement, शुरू हुई, inception बे double star मात करू. inception बहुत बार exams में आया है. इसका मतलब क्या है? उस चीज़ की शुरुवात, beginning. तो company ने क्या announce किया? Temporary cessation. तोड़े देर के लिए रोक दिया जाए operations को, क्योंकि बिजली चली गई. Power outage में बिजली चली गई. Last में ION लग रहा है. The part of speech is what? Part of speech is now. To, कोई चीज़ किसी जिससे pertain कर रही है, मतलब उस चीज़ से related है. Flared up, कोई चीज़ अचानक से बहुत खराब हो जाए. बहुत जादा बढ़ जाए और खराब हो जाए. उसको क्या बोलते है? उसको हम बोलते है, Flare.